Hello everyone, welcome to my channel JK Tutorial. आज हम करेंगे Class 7 के साइंस का चैप्टर 17 that is forest और लाइफलाइन, जिसमें हम इसके कुछ टॉपिक्स जो हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले जो मेरे चैनल पर न्यू हैं, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो इसे सब्सक्राइब करना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं फॉरेस्ट और लाइफलाइन। फॉरेस्ट जो होते हैं वो हमारी लाइफलाइन होते हैं, जीवन रेखा होते हैं। अब ये कैसे होते हैं उसी के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे बताया गया, आपको पता कि हमारे जो भी साइंस के चैप्टर हैं बूझो और पहेली को लेके ही होते हैं। तो यहाँ पे भी यहाँ बूझो के बारे में बात की गई है कि एक इवनिंग में क्या होता है, बूझो जाता है कहाँ पे, पार्क में, ठीक है। वो जाता है एक एल्डरली पर्सन के साथ, किसी बड़े इंसान के साथ। तो वो इंट्रोड्यूस करवाता है उसको, उनको अपने फ्रेंड्स के साथ, जो भी उनके साथ एल्डरली पर्सन गए हैं ना, वो उनको इंट्रोड्यूस करवाता है अपने फ्रेंड्स के साथ जो कि पार्क में खेल रहे होंगे। तो प्रोफेसर अहमद जो हैं वो एक साइंटिस्ट हैं, वो काम करते हैं कहाँ पे, यूनिवर्सिटी में। इसका मीन्स वो एल्डरली पर्सन कौन है, प्रोफेसर अहमद ही है। तो चिल्ड्रन क्या करते हैं, खेलना स्टार्ट कर देते हैं वहाँ पे जाते हैं, क्योंकि आपको पता है जब बच्चे पार्क में जाते हैं वहाँ पे खेलते हैं। लेकिन जो प्रोफेसर अहमद थे वो एक बेंच के कॉर्नर पे बैठ जाते हैं। वो बहुत थके हुए थे, इसलिए उन्होंने पार्टिस क्योंकि उन्होंने कहाँ पे पार्टिसिपेट करके आए थे, गोल्डन जुबली की एक सेलिब्रेशन थी टाउन की, वो वहाँ पे होकर आए थे, उस दिन पार्टिसिपेट किया था उन्होंने, वहाँ से होकर आए थे, इसलिए वो बहुत ज़्यादा टायर्ड थे। थोड़ी देर के बाद चिल्ड्रन जो थे उनके पास आ गए, बच्चे उनके पास आ गए, उनके आगे पीछे बैठ गए। वो जानना चाहते थे सेलिब्रेशन के बारे में, जो भी वहाँ पे फंक्शन हुआ था, जो गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन हुई थी टाउन में, वहाँ पे उनके बारे में वो जानना चाहते थे। किससे जानना चाहते थे? प्रोफेसर अहमद से। तो प्रोफेसर अहमद उन्हें ये बताते हैं किसके बारे में, कल्चर प्रोग्राम, ठीक है। प्रोफेसर अहमद उन्हें बोलते हैं, तो प्रोफेसर अहमद उन्हें बताते हैं कि जैसे ही कि उनका क्या हुआ, जैसे ही कल्चर प्रोग्राम मतलब ख़त्म हुआ, कल्चर प्रोग्राम के बाद जो सीनियर पीपल थे टाउन के, जो भी सीनियर पीपल थे, उन्होंने डिस्कस किया किसके बारे में, जो भी अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम थी, अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी की समस्या ये तो होती ही आम होती है, तो उसके बारे में वहाँ पर उन्होंने डिस्कस करना शुरू कर दिया। तो एक प्लान था, उसको प्रपोज किया गया कि क्या करना चाहिए, एक फैक्ट्री लगानी चाहिए। फैक्ट्री लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्लियर करना पड़ेगा एरिया किसका, फॉरेस्ट का, जो कि कहाँ पे है, just outside the town, town के बाहर ही है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो इंक्रीजिंग पॉपुलेशन है टाउन की, उनको चांस मिल जाएगा जॉब्स का, क्योंकि जब वो फॉरेस्ट कटेगा तो वहाँ पे लगेगी फैक्ट्री, तो जब फैक्ट्री लगेगी वहाँ पे वर्कर्स वगैरह चाहिए फैक्ट्री के लिए, तो जो गाँव के लोग होंगे उनको क्या होगा, यहाँ से जॉब्स वगैरह मिल जाएंगे। वो बच्चे जो थे वो बहुत सरप्राइज थे जब प्रोफेसर अहमद ने उन्हें बताया कि बहुत सारे लोग जो हैं उन्हें ऑब्जेक्शन किया इस आइडिया के बारे में। वो सरप्राइज थे बच्चे, क्योंकि सरप्राइज इसीलिए कि अगर अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम इससे दूर हो सकती है तो लोग इसका ऑब्जेक्शन क्यों कर रहे हैं।
तो फिर उन्हें प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि ये इसलिए हो रहा है कि जो फॉरेस्ट हैं वो क्या हैं, ग्रीन लंग्स हैं और वाटर प्यूरिफाइंग सिस्टम है नेचर का। जो हमारे नेचर है, जो हमारी कुदरत है, फॉरेस्ट उनके लिए ग्रीन लंग्स का काम करते हैं और वो जो भी प्यूरिफाइंग सिस्टम है हमारा वो नेचर का इसी काम में आता है। मीन्स फॉरेस्ट यही काम करते हैं, वो प्यूरीफाई करते हैं सिस्टम का, नेचर का। मीन्स वाटर की प्यूरिफिकेशन, एयर की प्यूरिफिकेशन इसी के थ्रू होती है। प्रोफेसर अहमद फिर उन्हें एक्सप्लेन करते हैं इसके बारे में, लेकिन चिल्ड्रन बच्चे जो थे वो क्या थे, कंफ्यूज हो गए थे। तो प्रोफेसर अहमद ने रियलाइज़ किया कि बच्चे जो हैं वो कभी शायद जंगल में गए ही नहीं हैं। चल तो बच्चे भी क्या करते थे, जानना चाहते थे, जाना चाहते थे, किस किसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते थे, फॉरेस्ट के बारे में, कि फॉरेस्ट इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, क्यों लोग फॉरेस्ट को नहीं काटना चाहते। तो इसलिए उन सब ने क्या डिसाइड किया कि वो कहाँ पे जाएंगे, फॉरेस्ट में जाएंगे। किसके साथ, प्रोफेसर अहमद के साथ। तो यहीं पे हमारा पहला जो सब टॉपिक स्टार्ट होता है, visit to a forest, forest में जाना। तो फिर क्या होता है, एक संडे की मॉर्निंग को बच्चे जो हैं वो पैक करते हैं कुछ चीज़ें, जैसे कि नाइफ़ हो गया, हैंड लैम्प्स हो गई, स्टिक हो गई, नोटबुक, और सारे चल के जाते हैं थ्रू ए फॉरेस्ट ट्रेल, ठीक है, जो कि कहाँ पे था, गांव के पास ही। हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि उनके गांव के बाहर ही, टाउन के बाहर ही एक फॉरेस्ट था। तो उनके रास्ते में वो किससे मिले, टीबू, एक यंग बॉय था उन्हीं की एज ग्रुप का, ठीक है, और वो पास वाले गांव का ही था, जो क्या करता था, taking cattle for grazing along with his aunt, अपनी आंटी के साथ वो वहाँ पे कैटल्स को, गाय को चराने जाता था। वो क्या था, वो बहुत ही एजाइल था, वो मतलब बहुत चुस्त था। एजाइल मीन्स जो होता है ना, बहुत फ्रेश, चुस्त, तेज़ था, और वो दौड़ के वहाँ पे आ जाता है जैसे ही वो to keep the herd together. Herd किसका, झुंड किसका, किसकी गाय, गायों को चराने लेके जाता था ना, इसलिए वो आगे पीछे दौड़ता था रहता था ताकि जो झुंड था गायों का, बच्चों का, वो एक साथ रहे। और जैसे ही वो बच्चों को देखता है तो टीबू क्या करता है, चलना स्टार्ट कर देता है उनके साथ ही, जबकि जो उसकी आंटी थी वो अलग रास्ते पे चले जाती। तो धीरे धीरे ही क्या होता है, वो जैसे ही एंटर करते हैं फॉरेस्ट में, तो टीबू क्या करता है, अपना हाथ ऊपर उठाता है और सिग्नल देता है कि अब क्या हो जाओ, शांत हो जाओ, कीप क्वाइट, अब शोर मत करना, क्योंकि नॉइज़ जो है वो डिस्टर्ब कर देती है एनिमल्स को, जो कहाँ पे रहते हैं, जंगल में रहते हैं। मीन जैसे ही वो फॉरेस्ट के एरिया में एंटर करते हैं तो टिबू उनको सिग्नल देता है कि अब आप बातें मत करना, शोर मत करना। उससे क्या होता है, जो एनिमल्स जो जंगल में रहते हैं वो क्या हो जाएंगे, डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो टिबू उसके बाद क्या करता है, took them to a place at a height, एक ऐसी जगह पे ले जाता है जो उस प्लेस जो है ऊंचाई में था, ताकि वो उनको शो कर पाए broad view of the forest, जो फॉरेस्ट को, क्योंकि आपको किसी भी चीज़ को अगर देखना हो तो आप ऊंचाई पे जाते हो, उसी तरह अगर उन्हें जंगल को देखना है पूरा कहाँ तक फैला हुआ है तो आप क्या करोगे, ऊंचाई पे जाओगे। वही टीबू ने किया। टीबू उनको कहाँ पे लेके गया, एक ऊंचाई पे लेके गया जिससे वो जंगल को क्लियरली देख पाएँ। बच्चे बहुत सरप्राइज्ड हुए क्योंकि उन्होंने ऐसा लैंड कभी नहीं देखा था।
अलग अलग ट्री टॉप्स थे, ठीक है, जिनके ऊपर ग्रीन कवर जैसा लग रहा था कि पूरे लैंड को ग्रीन कवर कर दिया गया हो, लेकिन कवर जो था वो यूनिफॉर्मली ग्रीन नहीं था, मीन्स पूरा का पूरा ग्रीन नहीं था। जो इन्वायरमेंट था वो शांत, पीसफुल, शांत था और एक कूल ठंडी ठंडी हवा जो थी वो चल रही थी। इसके कारण बच्चे क्या फील कर रहे थे, क्वाइट फ्रेश और हैप्पी थे, क्योंकि जब आपको ऐसे क्वाइट फ्री फ्रेश और हैप्पी महसूस कब करोगे, इतनी ब्रीज, कूल ब्रीज हवा वहाँ पे चल रही थी, तो बच्चे नेचुरली वहाँ पे फ्रेश और हैप्पी फील करेंगे। जैसे ही भी वो ऊँची जगह से नीचे आते हैं वो एक्साइटेड हो जाते हैं on hearing a sudden sound of birds. जैसे वो नीचे आते हैं उनको पंछियों की आवाज़ सुनाई देना शुरू हो जाती है और कुछ शोर उनको सुनाई देता है जो टॉप की ब्रांचेस हैं ट्रीज़ की, कि उन वहाँ से भी उनको कोई नॉइज़ सुनाई दिया। तो टिब्बू उनको बताता है कि रिलैक्स हो जाओ, ये नॉर्मल प्रोसेस है यहाँ की, ये आम है, बर्ड्स ऐसे ही यहाँ पे साउंड प्रोड्यूस करते हैं, ऐसे ही नॉइज़ आती है यहाँ से, क्योंकि जो चिल्ड बच्चे थे उनकी प्रेजेंस के कारण कुछ मंकीज़ जो हैं वो क्या कर रहे थे, क्लिम्ब कर रहे थे higher upon the trees, trees के ऊपर जाके, जिसके कारण आवाज़ आ रही थी उनकी ब्रांचेस से, वेयर they disturb bird, जिसके कारण उन्होंने किसको डिस्टर्ब कर दिया, बर्ड्स को डिस्टर्ब कर दिया। जो एनिमल्स हैं वहाँ पे वो क्या करते हैं, इस टाइप की वार्निंग तो देते रहते हैं एक दूसरे को अलर्ट करने के लिए कि जंगल में कोई नया आ गया है, क्योंकि मंकीज़ ने उनको बच्चों को देख लिया होगा, तो इसलिए उन्होंने वहाँ पे क्या हड़बड़ाहट में एक दूसरे को बताना शुरू कर दिया, बर्ड्स को पता चल गया कि कोई ना कोई जंगल में आ गया है। फिर इसके बाद टीबू जो था वो भी बताता है और भी बहुत सारे एनिमल्स हैं यहाँ पे, जैसे कि बियर है, बाइसन है, जैकल्स है, पॉर्क्यूपाइन है, एलिफेंट जो हैं वो भी यहाँ पे रहते हैं, लेकिन वो डीपर एरिया में रहते हैं फॉरेस्ट के, जहाँ पे जंगल घना हो जाता है, ज़्यादा क्या हो जाता है, डेंस हो जाता है, वहाँ पे जा जंगल में ये एनिमल्स पाए जाते हैं। साथ में ही प्रोफेसर अहमद जो हैं वो बच्चों को कॉशन देते हैं कि वो गहरे जंगल में नहीं जाएंगे, क्योंकि आगे जाना जो है वो रिस्की हो सकता है, ख़तरा हो सकता है। बूजू और पहेली को याद आता कि इन्होंने स्टडी किया था किसके बारे में, फॉरेस्ट के बारे में, ये जो कि एग्जाम्पल था किसका, हैबिटेट का, कौन सी क्लास में, सिक्स क्लास में। They could see now how the forest provide a home for many animals and plants. उस टाइम पे तो पढ़ा था कि ये एक हैबिटेट है, ये एक रहने की जगह है कुछ एनिमल्स की, कुछ बर्ड्स की, तो तब तो उनको रियलिटी पता नहीं थी। जैसे ही उन्होंने फॉरेस्ट को देखा तो उनको पता चल गया कि फॉरेस्ट कैसे प्रोवाइड करता है घर एनिमल्स को और प्लांट्स को। फिर जैसे जैसे बच्चे आगे जाते हैं वहाँ पे वो लैंड देखते हैं जहाँ पे वो चल रहे होते हैं ना, वो अनइवन होता है, मीन्स प्लेन नहीं होता, वो कवर होता है बहुत सारे टाइप की ट्रीज़ के साथ। आपको पता जंगल में कोई एक टाइप की ट्रीज़ तो पाई नहीं जाती, बहुत सारे टाइप की ट्रीज़ जो हैं वो फॉरेस्ट में पाई जाती हैं। तो टिब्बू हेल्प करता है उनको आइडेंटिफाई करने में कि ये साल ट्री है, ये टीक ट्री है, सीमल है, शीशम है, नील है, पैलश है, फिग है, खैर, आंवला, बाम्बू, कचनार, ये सब फिगर्स आपको यहाँ पर दी गई हैं, आप देख सकते हैं अपनी बुक में इनकी फिगर्स जो हैं वो वहाँ पर दिखाई गई हैं। उसके बाद प्रोफेसर अहमद जो हैं वो पॉइंट करते हैं कि यहाँ पे और भी बहुत सारी ट्रीज़ हैं, श्रब्स हैं, हर्ब्स हैं, ग्रासेस हैं, कहाँ पे? फॉरेस्ट में। वो जो फॉरेस्ट का फ्लोर है, वो जो ट्रीज है, वो अलग अलग टाइप के क्रीपर्स और क्लिम्बर्स से क्या हुआ, ढकी हुई हैं बेलों से, क्योंकि जंगल जो होता है वो कवर होता है इन्हीं से, ग्रास हो गई, बेलें हो गई, श्रब्स हो गए, प्लांट्स हो गए, ट्रीज हो गई, इन्हीं सबसे क्या होता है, ढका हुआ होता है, कवर होता है। वो जो सन है वो यहाँ पे बेयरली विजिबल, कहाँ से दिख-, देखना हो तो पत्तों के बीच में से दिखाई देता है, क्योंकि जहाँ पे डेंस फॉरेस्ट होगा वहाँ पे तो सन की थोड़ी बहुत लाइट ही पहुँच पाएगी, अगर देखना भी हो तो पत्तों के बीच में से दिखाई देगा। तो इसके कारण क्योंकि सन की लाइट वहाँ पे नहीं पहुँच पाती है तो जो जंगल होता है अंदर से क्या होता है, क्वाइट डार्क होता है, बहुत ही ब्लैक लगता है देखने में। कई बार वहाँ पे बिना लाइट के जाना पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ पे आपको आगे एक एक्टिविटी दी गई है 17.1। ऑब्जर्व कीजिए अलग-अलग जो चीज़ें हैं आपके घर में, उसमें लिस्ट बनाइए जो किसकी बनी है, from material which have been obtained from the forest. आपके घर में बहुत सारी चीज़ें पड़ी होती है, फर्नीचर भी उसी में आता है, ठीक है। तो वो देखिए आपकी वो चीज़ें आपने उनकी लिस्ट बनानी है जो उन चीज़ों से बनी हुई हैं, जो आपको चीज़ें कहाँ से मिलती हैं, फॉरेस्ट से मिलती हैं। आपने बहुत सारी वुडन आइटम्स देखी होंगी, आप उनकी लिस्ट बना सकते हो, जैसे कि प्लाईवुड हो गया, फ्यूल वुड जलाने की लकड़ी हो गई, बॉक्सेस हो गए, पेपर हो गया, मैच स्टिक्स हो गई और furniture. Do you know that जो आपका गम है, ऑयल्स हैं, स्पाइसेस हैं, जो फॉडर होते हैं एनिमल्स के लिए और जो मेडिसिनल प्लांट्स जो होते हैं, वो उनके भी कुछ प्रोडक्ट्स जो हैं वो हमें कहाँ से मिलते हैं, जंगलों से मिलते हैं। जो हमारी मेडिसिन्स बनती हैं वो ऐसे थोड़ा ना बनती हैं, वो कुछ मेडिसिन प्लांट्स जो होते हैं वो भी कहाँ पे पाए जाते हैं, जंगलों में ही पाए जाते हैं, उन्हीं से हमारी मेडिसिन्स बनती हैं। तो उसके बाद आप क्या करेंगे, जो भी प्रोडक्ट आपने देखे जो हमें कहाँ से मिलते हैं, प्लांट से मिलते हैं, कोशिश कीजिए उनकी अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे टेबल दिया गया है नीचे 17.1, आपको उसे फिल करना है। एक एग्जाम्पल हर एक प्लांट का आपको ऑलरेडी गिवन दिया गया है, आपने फिल करना है टेबल को कुछ और एग्जाम्पल्स दे के। तो शीला जो है, जो बच्चों में ही एक ग्रुप में ही एक बच्चा है, वो हैरान हो जाती है कि would have planted these trees, कि इतनी सारी ट्रीज़ को लगाता कौन है फॉरेस्ट में, जो इतने टाइप की ट्रीज़ हैं उनको लगाया किसने है। तो प्रोफेसर अहमद रिप्लाई करते हैं कि nature in nature trees produce enough seeds, कि ये जो नेचर ने जो हमें ट्रीज़ दी हैं ये इतने सारे सीड प्रोड्यूस करती हैं। वो जो फॉरेस्ट फ्लोर है वो प्रोवाइड करता है फेवरेबल कंडीशन जो भी किसी प्लांट्स के लिए ज़रूरी होती हैं उसके लिए, तो वो कंडीशन कौन प्रोवाइड करता है, फॉरेस्ट फ्लोर प्रोवाइड करता है, जिसके कारण वो बीज जो हैं वो जर्मिनेट करते हैं, अंकुरित हो जाते हैं और वो डेवलप हो जाते हैं सीडलिंग में। और उन्हीं सीडलिंग के बाद में क्या बन जाते हैं, प्लांट्स बन जाते हैं। सम जो ग्रो हो जाते हैं ट्रीज़ में, ठीक है, कुछ जो है ट्रीज़ बन जाती हैं। और ही एडेड that branchy part जो होता है ट्री का स्टेम के ऊपर, उसे क्या कहा जाता है? क्राउन ऑफ द ट्री. ये कौन बताते हैं? प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि जो ब्रांची टहनियों वाला पार्ट होता है ना स्टेम के ऊपर ट्री के, जैसे यहाँ पे देखिए आपको ट्री दिख रही है, यहाँ पे बहुत सारी ट्रीज बताई हैं, तो ये जो स्टेम है, स्टेम के ऊपर वाला जो भी पार्ट होता है ट्री का, इसको छोड़ के देखिए यहाँ पे भी है स्टेम, ये ऊपर वाला पार्ट, इसको बोला जाता है क्राउन ऑफ द ट्री. तो उसके बाद प्रोफेसर अहमद क्या कहते हैं, पूछते हैं बच्चों को कि देखिए और ऑब्ज़र्व कीजिए कि कैसे जो ब्रांचेस होती हैं टाल ट्री की, वो कैसे देखने में एक छत की तरह लगती हैं, और छत किसके लिए बन जाता है? छोटे छोटे जो प्लांट्स होते हैं फॉरेस्ट के अंदर, क्योंकि सारी ट्रीज़ जो हैं वो टॉल तो होती नहीं हैं, जो टॉल ट्रीज़ होती हैं वो उनकी जो ब्रांचेस हैं वो छत का काम करती हैं किन के लिए? प्लांट्स के लिए जो फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, और वो उसे क्या कहा जाता है? कैनोपी। मीन जो टाल ट्री रूफ प्रोवाइड करती हैं, रूफ किसको प्रोवाइड करती हैं? छोटे छोटे प्लांट्स को जो फॉरेस्ट में हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं कैनोपी। ठीक है, तो यहाँ पे एक आपको एक एक्टिविटी और दी गई है, ये भी हम डिस्क्राइब कर देते हैं कि एक फॉरेस्ट में जाइए या पार्क में जाइए जो आपके पड़ोस में होगा, ऑब्जर्व कीजिए ट्रीज़ को और आइडेंटिफाई करने की उनको कोशिश कीजिए कि कौन कौन सी ट्रीज़ वहाँ पे हैं। आप हेल्प ले सकते हो अपने एल्डर्स की, या जो बुक्स ले सकते हो जिसके में ट्रीज़ के बारे में बताया गया हो, ट्रीज़ के नेम के बारे में पता हो आपको कि कौन कौन सी ट्री देखने में कैसे लगती है। आपने क्या करना है, उनके करैक्टरिस्टिक जो हैं ट्रीज़ के, आपने वो ऑब्जर्व करना है, जैसे उसकी हाइट हो गई, शेप हो गई लीव्स की, क्राउन, ठीक है, जो ऊपर वाला पार्ट है, फ्लावर कैसे हैं उसके, फ्रूट्स कैसे हैं, और ड्रा कीजिए क्राउन कुछ ट्रीज़ के। प्रोफेसर अहमद उसके बाद पॉइंट करते हैं कि जो ट्रीज़ जिनके क्राउन्स होते हैं वो अलग अलग टाइप्स के होते हैं और अलग अलग साइज़ के होते हैं, क्योंकि सभी ट्रीज़ के क्राउन एक जैसे नहीं होते हैं। ये क्रिएट किए गए होते हैं, अलग अलग हॉरिजॉन्टल लेयर्स होती हैं फॉरेस्ट की, इसीलिए ये उन्हीं के अकॉर्डिंग क्रिएट होते हैं। इनको कहा जाता है अंडर स्टोरीज। मीन्स जो प्लांट्स के अलग अलग जो बने होते हैं, क्राउन्स बने होते हैं, वो क्रिएट किसके कारण होते हैं? हॉरिजॉन्टल लेयर्स के कारण होते हैं जो कि फॉरेस्ट में पाई जाती हैं, उनको हम बोलते हैं अंडर स्टोरीज। कुछ बड़े बड़े और कुछ जो टाल ट्री हैं वो क्या बनाते हैं? टॉप लेयर बनाते हैं, जिसमें क्या होता है, श्रब्स भी आती हैं, टाल ग्रासेस भी आती हैं और हर्ब्स भी आती हैं, जो क्या बनाती हैं, लोएस्ट लेयर बनाती हैं। याद रखिए बड़े बड़े गैंट मतलब बहुत बड़े बड़े राक्षस जैसे जैसे प्लांट ट्रीज बोल सकते हो आप, जहाँ टॉल ट्रीज लंबी ट्रीज वो टॉप लेयर बनाती हैं, और जो श्रब्स होती हैं, लंबी लंबी ग्रास होती है, हर्ब्स हो गई, वो क्या बनाती हैं, आपकी लोएस्ट लेयर बनाती हैं।
तो उसके बाद जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं तो बूजो क्या पूछता है कि क्या हमें सेम टाइप की ट्रीज जो हैं हर एक फॉरेस्ट में देखने को मिलती हैं? तो प्रोफेसर अहमद उन्हें क्या बताते हैं, नहीं, ड्यू टू क्लाइमेटिक कंडीशन, क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशन जो होती है हर एक प्लेस की अलग होती है, इसी के कारण मौसम की जो मौसम डिफरेंट है, तो इसलिए जो क्या होता है वेरिएशन होती है, चेंज होती है, जो टाइप ऑफ ट्री जो होते हैं, जो प्लांट्स हैं वो अलग अलग होते हैं हर एक जंगल में। वो जो टाइप होते हैं एनिमल्स के वो भी डिफरेंट होते हैं फॉरेस्ट टू फॉरेस्ट में, हर एक फॉरेस्ट में सेम एनिमल नहीं पाए जाते। तो कुछ बच्चे जो होते हैं वो बिज़ी हो जाते हैं देखने में ब्यूटीफुल बटरफ्लाइज जो वहाँ पे फ्लटरिंग कर रही थी, यहाँ से वहाँ उड़ रही होती हैं फ्लावर्स पे, किसके फ्लावर्स पे, श्रब्स और हर्ब्स के। उसके बाद वो बड़े पास से देखते हैं बुशेस को। जब वो क्या करते हैं, while doing that their hair and cloth had seeds and thorns clinging on them, वो देखते हैं बुशेस के ऊपर क्या होता है, हेयर से बने होते हैं, जैसे उनके कपड़े होते हैं, उनके बीज भी होते हैं, उनमें कांटे भी होते हैं। तो उसके बाद उन बहुत सारे इंसेक्ट्स देखते हैं, जैसे कि स्पाइडर्स हो गए, स्क्विल्स देखते हैं, एंट हो गई, और बहुत सारे एनिमल्स जो होते हैं वो कहाँ पे देखते हैं ये बच्चे, बार्क ऑफ द ट्री, जो ट्रीज़ के तने होते हैं उस पर भी इनको दिखाई देते हैं वहाँ पे चलते हुए, प्लांट की लीव्स पे, और जो डिकिंग लीव्स जो फॉरेस्ट पे गिरी होती है ना, सूखे पत्ते, उन पे भी ये इंसेक्ट उनको दिखाई देते हैं। और क्या करते हैं, उनके स्केच बनाना शुरू हो जाते हैं। जो फॉरेस्ट फ्लोर है वो देखने में कैसा लगता है, डार्क कलर का होता है, वो कवर किसके साथ होता है, layer of dead and decaying leaves के जो भी पत्ते वहाँ पे गिरते हैं वो वहीं पे होते हैं, वहीं पे ख़त्म हो जाता है, डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं धीरे धीरे, लेकिन रहते हैं वहीं क्योंकि वहाँ से पत्ते तो कोई उठाएगा नहीं। उनके साथ फ्रूट्स हो गए, सीड्स हो गए, ट्विग्स हो गई, छोटी छोटी हर्ब्स हो गई, इन्हीं से फॉरेस्ट जो फ्लोर होता है वो कवर कवर होता है। आपको यहाँ पे देखिए फिगर में भी दिखाई दे रहा है नीचे, यहाँ पे पत्ते पत्ते पड़े हुए हैं। तो जो डिकिंग मैटर होता है वो मॉइस्ट भी होता है और वार्म भी होता है। मॉइस्ट क्यों होता है, क्योंकि जो रेन वगैरह होगी या जो पानी वगैरह होगा वो उनको वहीं से मिला होगा, ठीक है, तो उसके कारण उनमें गर्माहट भी होते हैं। तो बच्चे क्या करते हैं, कुछ सीड्स उठाते हैं, लीव्स लेते हैं और उनकी कलेक्शन करते हैं। थोड़ी देर walking over the dead leaf layer, वो डेड लीफ ही होती है, जो पत्ते नीचे गिरी होती है वो डेड ही होती हैं। उन पर चलते चलते फॉरेस्ट के फ्लोर पे was like walking over spongy carpet, उनको ऐसा लग रहा था, उन पत्तों के ऊपर चलते हुए उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी बहुत अच्छे कार्पेट के ऊपर चल रहे होते हैं। तो क्या जो डेड मैटर हैं वो हमेशा वार्म होते हैं? तो प्रोफेसर अहमद उन्हें सजेस्ट करते हैं बच्चों को कि आप कोई एक एक्टिविटी परफॉर्म कीजिए जिससे आपको ये आंसर मिल जाएगा अपने क्वेश्चन का। अब ये जो एक्टिविटी है वो जो भी नेक्स्ट पार्ट बचा है हमारे चैप्टर का वो हम डिस्क्राइब करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जो मेरी लेटेस्ट वीडियो है वो टाइम टाइम मिलते रहे। आज के लिए इतना ही, thank you.